पिपराईज विधायक महनपाल सिंग ने जनपत के सभी नागरिकों से अपील करते हुए कहा कि आजादी के अमरित महुस्थव के 13 अगस से 15 अगस तक अपने घरों में तिरंगा फैराएं क्योंकि हम सभी भारत में रहते हैं और देश आजादी का 75 अमरित महुस्थव मना रह दिरंगा था है इसलिए हम सभी लोगों को आगे आकर हर घर में तिरंगा फैराना चाहिए उन्होंने कहा कि कारिकरम को सफल बनाने के लिए हम लोगों ने हर एक कारिकरता से आगरा किया है कि हम लोग पर्धानमंतीर निरेद्मदी के दिये गए heut निर्देशों का पालन कि हर घर से तिरंगा फैरे देश को आजाद कराने के लिए जिन वीर सपूतों ने अपना योगदान दिया है उनकी याद में यह कारिकरम आयोजित क्या जा रहा है और हर घर में तिरंगा लगा कर एक संदेश देना चाहते हैं कि भारत एक निया भारत है और हर देशवासी वी सपूतों के बरिदान को याद कर रहा है इस समंद में गुरकपूर नियूस से बात करते हुए पीप्टाइश के विधायक महनपाल सिंग ने कहा हम सब भारत वर्स में रहते हैं तिरंगा हर घर पे फहर है ये सब की सोच होनी चाहिए हर घर में तिरंगा ये जो 13 से लेकर के जो 15 अगस्त के वीच में जो हम लोगों को फाराना है 13, 14, 15 हमारा एक-एक कारेकरता एक-एक ब्यक्ति सबसे हम लोगों ने यह आगर किया है और आगे हम सब इस अभियान को जो आदनी प्रधान मंत्री जी की जो सोच है कि हर घर तिरंगा पहर है हम सब उस तिरंगे को हर घरों में पहराने का कारे करेंगे क्योंकि हम सब भारत वर्स में रहते हैं और हमारे जो अमर सपुतों ने जिन्होंने इस देश को आजादित दिलाने के अपना युगदान दिया है उन युगदान उनका युगदान ये इस तिरंगे को लगा करके हम सब एक संदेश देना चाहते हैं कि ये जो भारत है ये आजादी का जो अम्रित महुश्वफ अचत्ता वर्स में जो हम सब मना रहे हैं एक नया भारत होगा और इस आजाद भारत में हम सब स्वाय में जो आदानी मोदी जी और उत्रप्रदेश की मुख मंत्री जी की जो सोच है उसके अनुप भारत का एक एक नागरी कारे करे और हर घर में तिरंगा फाराए हम सब से यही अपील करते हैं